एक छोटे से गांव में एक लड़का रहता था जिसका नाम रोहन था। रोहन को पढ़ने का बहुत शौक था, लेकिन उसके माता-पिता गरीब थे और उन्हें उसकी पढ़ाई के लिए पैसे नहीं थे। एक दिन रोहन ने सोचा कि वह अपनी पढ़ाई खुद के बलबूते पर पूरी करेगा। उसने एक दुकान में नौकरी कर ली और रात में पढ़ाई करने लगा। रोहन ने हार नहीं मानी और उसने अपनी मेहनत से अपनी पढ़ाई पूरी की। वह एक बड़े शहर में चला गया और एक अच्छी नौकरी हासिल की। रोहन ने अपने माता-पिता को बुलाया और उन्हें अपनी सफलता के बारे में बताया। उसके माता-पिता को गर्व महसूस हुआ और उन्होंने रोहन को गले लगा लिया। रोहन की कहानी हमें यह सिखाती है कि अगर हम मेहनत करें और हार न मानें, तो हम अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं।